हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में हम लोग बात करने वाले थर्ड ओडीआई और फाइनल ODI Match के बारे में, जो कि होने वाला है इंग्लैंड और इंडिया इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है एमिरेट्स ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर। तो एक ऐसा वेन्यू है जहाँ पे कुछ हमारी अच्छी यादें हैं, कुछ हमारी बहुत ख़राब यादें भी है। अगर आपको चैंपियंस ट्रॉफी याद होगी तो 2013 चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल यहीं पे होता है और हम लोगों ने वो फाइनल जीता था। और फिर अगर आपको रिसेंटली याद होगा 2019 वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल हम लोग यहाँ पे हारे थे। तो देखते हैं इस मैच में क्या ही होगा, बट ये डिसाइडर है, जो भी जीतेगा वो सीरीज को जीतेगा। आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या, आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। Final Updates आपको Telegram Channel पे ही मिलेंगे। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में या फिर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। गाइस बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे सबसे पहले हम लोग पिच रिपोर्ट के बारे में। तो कैसे पिच रहेगी यहाँ पे, तो अगर आप देखोगे पिछले चार मैचेस यहाँ पे ये हुए थे 2020 में तीन मैचेस, ये सीरीज हुई थी ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड में। ये होता 2019 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल वाला मैच, ठीक है, सेमीफाइनल मैच। तो ये पिछले चार मैचेस है, चारों मैचेस में देखोगे तो यहाँ पे टारगेट डिफेंड हुआ है, यहाँ पे टारगेट डिफेंड हुआ है, यहाँ पे टारगेट डिफेंड हुआ है, यहाँ पे टारगेट चेस हुआ है। पिछले नाइन मैचेस में से आठ मैचेस में बैटिंग फर्स्ट ने मैचेस जीते हैं, आठ मैचेस बैटिंग फर्स्ट ने, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्टैट्स रहे हैं। यहाँ पे न्यूजीलैंड ने 239 बनाए थे तो वो भी डिफेंड कर लिया मैच, आपको बहुत अच्छे से पता है। ऑस्ट्रेलिया ने 294 बनाया, इंग्लैंड 275 बना पाई। फिर इंग्लैंड ने 231 ही बनाए थे, ऑस्ट्रेलिया 207 ही बना पाई थी। और फिर इंग्लैंड ने दो तीन सौ दो बना दिए थे तो ऑस्ट्रेलिया ने 305 बना दिए थे, चेस कर लिया था। तो कुछ इस तरीके से पिचेस देखने को मिली है। अर्ली ओवर्स में स्विंग मिल रहा है पेसर्स को, विकेट यहाँ पे भी मिल रही है। तो again early overs will be very important, तो ये नोट करके चलोगे। वेदर क्लियर है, वेदर का कुछ ज़्यादा सीन है नहीं। बढ़ते आगे बात करेंगे हम लोग सबसे पहले इंग्लैंड के बारे में। तो इंग्लैंड ने अपने दोनों मैचेस में सेम प्लेइंग इलेवन खेला है और मुझे लगता है कि इस मैच में भी इनकी सेम प्लेइंग इलेवन रहेगी, कोई चेंज ये लोग करने नहीं वाले हैं। बढ़ते आगे बात करेंगे हम लोग हुआ क्या दोनों मैचेस में इंग्लैंड की ओर से। तो इंग्लैंड की ओर से अगर आप देखोगे, सॉरी इंग्लैंड की ओर से देखोगे तो जॉनी बेयरस्टो थर्टी अच्छे बनाए थे पिछले मैच में, अच्छे लग रहे थे, बट फिर एक बहुत अच्छे बॉल पे बोल्ड हो गए, युजवेंद्र चहल ने बोल्ड किया। रॉय अच्छे लगे थे, फिर 23 पे बहुत सॉफ्ट डिसमिसल रहा था, बट ठीक लगे थे सेकंड मैच में। रूट दोनों मैचेस में इन्होंने एक्चुअली स्ट्रगल किया अब तक, ठीक है। वही अगर हम लोग बात करें बेन स्टोक्स की तो 21 बनाए थे, ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए थे, एक ही और अब तक बॉलिंग करी दोनों मैचेस में मिलके, तो उनका भी मतलब दोनों मैच उतने अच्छे रहे नहीं है। बटलर ने स्ट्रगल, मतलब पहले मैच में अच्छे लगे थे, सेकंड मैच में शमी ने फिर से आउट कर दिया, तो दो मैच में दो बार शमी आउट कर चुके हैं। लियाम लिविंगस्टोन ने 33 अच्छे बनाए थे, प्लस एक विकेट भी निकाली थी। आई थिंक रविंद्र जडेजा को पहले ही बॉल पे आउट कर दिया था। मोइन अली 14 रन बनाए थे और पिछले मैच में 47 की अच्छी पारी खेली थी, प्लस एक विकेट भी निकाला था। David Willey can bat 21 बनाए थे पहले मैच में।
41 बनाए सेकंड मैच में, बहुत इंपॉर्टेंट है, 41 रहे थे इनके, और पिछले मैच में दो विकेट्स भी निकाली थी, तो बॉलिंग भी अच्छी रही थी। क्रेग ओवरटन को कोई विकेट अब तक मिली नहीं है। ब्राइडन कार्से को पिछले मैच में एक विकेट मिली थी, फुल टॉस पर ऋषभ पंत को आउट किया था, बट टॉपली गेम चेंजर रही थी। इवन मैंने आपको पिछले मैच के वीडियो में बहुत क्लियरली बोला था कि डेविड विली से बेटर बॉलर है रिस टॉपली, तो उनको मोस्टली आप प्रेफर करोगे। बस डेविड विली के साथ एडवांटेज रहता है बैटिंग का, ये जो एक्स्ट्रा एडवांटेज होता है तो यही होता है। देखो 41 भी बना दिए प्लस दो विकेट भी ले गए, तो ऑलमोस्ट चार पांच विकेट का काम तो इन्होंने कर ही दिया, और टॉपली ले गए थे छह विकेट। तो ऑब्वियसली टॉपली ने ज़्यादा पॉइंट्स दिए थे as compare to David Willey, but हाँ टॉपली इज बेटर बॉलर मेरे हिसाब से as compare to David Willey, ठीक है। बढ़ते आगे, ये अगर आप देखोगे तो ये रिसेंट मैचेस के स्टैट्स देख लो और टी ट्वेंटी सीरीज के, फिर ये ओवरऑल वनडे मैचेस के स्टैट्स देख लो इंग्लैंड के प्लेयर्स के, आप चेकआउट कर सकते हो। हम लोग बात करेंगे इंडिया की, तो इंडिया की अगर बात करें तो कुछ इस तरीके से प्लेइंग इलेवन रहनी, मतलब देखो पिछले मैच में खेले थे virat kohli यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ से हटा दो, यहाँ पे virat kohli का नाम आना चाहिए बिकॉज virat kohli ने रिप्लेस किया था श्रेयस अय्यर को पिछले मैच में। क्या चेंजेस होंगे? बैटिंग में तो कोई चेंज नहीं होने वाला, बट मुझे लगता है अगर चाहे टीम प्रसिद्ध कृष्णा की जगह पे अर्शदीप सिंह को ट्राई कर सकती है, बाकी कोई और चेंज होता मुझे दिख नहीं रहा। और अगर टीम चाहे तो मोस्टली प्लेइंग इलेवन यही रहेगी, बट प्रसिद्ध कृष्णा की जगह पे शायद हो सकता है कि आपको अर्शदीप सिंह दिख जाए। अब इंडिया की ओर से देखोगे तो रोहित, तो देखो पहले मैच में इंडियन टीम ने डोमिनेट किया था, सेकंड मैच में इंग्लैंड टीम ने डोमिनेट किया था। पहले मैच में 76 नॉट आउट रोहित शर्मा ने बनाए थे, सेकंड मैच में तो जीरो पे आउट हुए थे। शिखर ने पहले मैच में 31 बनाए थे, वहां पे भी थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे थे, उतने इजीली रन बने नहीं थे, बट नॉट आउट रहे थे 31 में, ठीक है। और सेकंड मैच में तो 9 बना के आउट हुए। virat kohli बहुत अच्छे लगे थे पिछले मैच में, जितना भी टाइम थे क्रीज पर, जितना भी खेल रहे थे बहुत सॉलिड लगे, बट एक बॉल वो जो उनका जो ऑफ साइड जो बॉल आता है उस पर जब छेड़खानी करते हैं विकेट फेंक देते हैं। ऋषभ पंत फुल टॉस पे आउट हुए थे, बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट डिसमिसल था। सूर्य कुमार यादव अच्छे लग रहे थे, बट फिर वही बोल्ड हो गए। हार्दिक पांड्या अच्छे लग रहे थे, दो विकेट भी निकाली थी, तो हार्दिक पांड्या ने एक्चुअली अच्छा किया। जडेजा ने 29 की पारी खेली थी और पांच ओवर बॉलिंग करी थी। शमी को दो मैचेस में मिली है एक विकेट अब तक, अनलकी रहे, मैं ये कहूँगा कि अन माफ करना पे तीन विकेट होना चाहिए, वही बोलूँ शमी ने एक विकेट नहीं चार विकेट निकाली, ये तीन विकेट होना चाहिए, मैंने गलती से जीरो किया है। तो दो मैचेस में चार विकेट शमी निकाल चुके। पिछले मैच में बहुत अनलकी थे, न्यू बॉल के साथ जेसन रॉय को बहुत परेशान किया था, बट इस बात का फायदा उठाया था हार्दिक पांड्या ने। बुमराह को दो मैच में मिल चुकी है आठ विकेट्स, प्रसिद्ध कृष्णा को दो मैच में दो विकेट्स। चल क्या बॉलिंग रही थी मेरे भाई पिछले मैच में, चार विकेट, वो भी क्वालिटी बॉलिंग करके चार विकेट निकाली थी ऐसे पिच पे जहाँ पे बहुत ज़्यादा टर्न नहीं था, तो इनका नोट करके चलोगे। अब ये ओवरऑल वनडे स्टैट्स देख लो, हर प्लेयर के आप चेकआउट कर सकते हो अगर आपको देखने ही है, बाकी उतना ज़्यादा मैटर करता नहीं बिकॉज आप बच्चा बहुत अच्छे से जानते हो प्लेयर को। ये टी ट्वेंटी सीरीज के स्टैट्स आपको देखने को मिल जाएंगे और ये आईपीएल के स्टैट्स मिल जाएंगे, तो आप सब कुछ चेकआउट कर सकते हो। और यहाँ पे हेड टू हेड स्टैट्स मिल जाएंगे, इस सीरीज से पहले जो भी हेड टू हेड मैचेस हुए वो स्टैट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये प्लेयर बैटर्स, ये अपडेटेड प्लेयर बैटर्स है, पिछले मैचेस में जो भी हुआ है, पिछले मैच में जो भी हुआ है वो सारा अपडेट करके ये प्लेयर बैटर्स मैंने लेके आया हूँ। रोहित शर्मा पिछले मैच में टॉपली ने आउट किया था, जहाँ पे आपको हैशटैग का साइन देखने को मिल रहा है, मतलब इसी सीरीज में आउट किया हुआ है। तो टॉपली ने पिछले मैच में आउट किया था और पहले मैच में तो रोहित शर्मा नोट आउट रहे थे। स्टोक्स एक बार आउट कर चुके हैं, विली एक बार आउट कर चुके हैं, सैम करन भी एक बार आउट कर चुके हैं।
शिखर धवन को टॉपली ने पिछले मैच में आउट किया था, वैसे दो बार आउट कर चुके टोटल। मोइन अली दो बार आउट कर चुके, डेविड विली दो बार आउट कर चुके हैं, बेन स्टोक्स ने एक बार आउट किया है और पहले मैच में तो शिखर धवन भी नॉट आउट रहे थे। Virat Kohli को मोइन अली ने दो तीन बार आउट किया, मोइन अली कहीं ना कहीं Virat Kohli को परेशान जरूर करते हैं। स्टोक्स भी तीन बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में डेविड विली ने इनको आउट किया था, करन और टॉपली ने कभी आउट नहीं किया, पहले मैच में Virat Kohli खेले नहीं थे। ऋषभ पंत, सैम करन एक बार आउट कर चुके हैं जो खेल नहीं रहे, बट पिछले मैच में ब्राइडन कार्सन ने पहले ही बॉल पे फुल टॉस पे आउट किया था, ये नोट करके चलना। बहुत सॉफ्ट डिसमिसल था एक्चुअली, बॉलर का उतना कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं था, बैटर ने थोड़ा सा गलत शॉट खेला था, ठीक है। वही बात करें सूर्या की, तो हार्दिक पांड्या की पहले बात कर लेते हैं। तो बेन स्टोक्स तीन बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में मोइन अली ने आउट किया था इनको, ठीक है, और रीस टॉपली भी एक बार आउट कर चुके हैं, 2021 की बात है। सूर्य कुमार यादव को पिछले मैच में रिस टॉपली ने आउट किया था, ठीक है, बाकी किसी ने आउट नहीं किया। रविंद्र जडेजा, लियाम लिविंगस्टन ने पिछले मैच में पहले ही बॉल पे इनको बोल्ड कर दिया था और बाकी किसी बॉलर ने अब तक आउट नहीं किया है। बढ़ते आगे बात करेंगे इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड की ओर से अगर आप देखोगे तो जॉनी बेयरस्टो, जडेजा टोटल चार बार आउट कर चुके, 54 बॉल में 53 रन देके। इस सीरीज में अब तक आमने सामने नहीं आए हैं जॉनी बेयरस्टो, रविंद्र जडेजा, बट हाँ परेशान किया है। शार्दुल ठाकुर खेल नहीं रहे हैं, बुमराह पहले मैच में आउट किया था, चहल ने पिछले मैच में आउट किया था, तो दो मैचेस में बुमराह ने और चहल ने आउट किया है। बाकी कृष्णा, हार्दिक पांड्या, शमी तीनों ने एक एक बार आउट किया है, बट तीनों के सामने जॉनी बेयरस्टो के अच्छे स्टैट्स है। जेसन रॉय, जडेजा आउट कर चुके इनको तीन बार, बट दोनों अब तक आमने सामने नहीं आए हैं। बुमराह पिछले मैच में बुमराह ने नहीं, पहले मैच में बुमराह ने आउट किया था, माफ करना, और पिछले मैच में हार्दिक पांड्या ने आउट किया था, बट हार्दिक पांड्या के सामने अच्छे खासे रन बनाए जेसन रॉय ने। कृष्णा एक बार आउट कर चुके हैं, बाकी किसी ने अब तक आउट नहीं किया है। जो रूट, रविंद्र जडेजा तीन बार इनको भी आउट कर चुके हैं, बट अब तक आमने सामने नहीं आए दोनों मैचेस में। बुमराह ने दो, दो बार आउट किया और पहले मैच में भी आउट किया था। चहल ने पिछले मैच में आउट किया था जो रूट को पहली बार, बाकी शार्दुल ठाकुर ने दो बार और शमी ने दो बार इनको आउट किया हुआ है। बेन स्टोक्स, बुमराह टोटल दो बार आउट कर चुके हैं। शमी ने इनको आउट किया था पहले मैच में और चहल ने आउट किया था पिछले मैच में, ठीक है। इवन हार्दिक पांड्या, जडेजा और प्रसिद्ध कृष्णा तीनों ने एक एक बार आउट किया है बेन स्टोक्स को। बढ़ते आगे बचे हुए प्लेयर्स की अगर हम लोग बात कर ले तो यहाँ पे है जॉस बटलर। शमी ने इनको बहुत परेशान किया पूरे करियर में, 52 बॉल 54 रन 5 टाइम्स आउट किया हुआ है। पिछले दोनों मैचेस में दो बार आउट किया है, तो समझ सकते हो कि बटलर को कितना परेशान किया है। टी ट्वेंटी सीरीज में भुवनेश्वर परेशान कर रहे थे, वनडे सीरीज में शमी परेशान कर रहे हैं। जडेजा भी तीन बार आउट कर चुके हैं, शार्दुल ठाकुर दो बार आउट कर चुके हैं, हार्दिक पांड्या भी दो बार आउट कर चुके हैं, प्रसिद्ध कृष्णा ने एक बार आउट किया है। लियाम लिविंगस्टन, बुमराह ने आउट किया था इनको पहले मैच में, हार्दिक पांड्या ने आउट किया था पिछले मैच में और शार्दुल ठाकुर भी एक बार आउट कर चुके हैं। मोइन अली, चहल ने इनको आउट किया था पिछले मैच में, बड़े शॉट के चक्कर में आउट हुए थे। प्रसिद्ध कृष्णा ने आउट किया था पहले मैच में, कॉटन बॉल किया था और बुमराह भी एक बार आउट इनको आउट कर चुके हैं। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल्स थे दोनों मैचेस में, अच्छे से ये हमें काम भी आए हैं। इवन टी ट्वेंटी सीरीज में भी हमें बहुत अच्छे से प्लेयर मैचेस काम में आए थे, तो इनको इग्नोर मत करना, ये काम आ जाते हैं, ठीक है।
सो गाइज ये रही हमारी टीम। अब यहाँ पे देखो 9 प्लेयर्स की टीम बनाई है, 2 प्लेयर्स अभी हमें लेने हैं। कौन से 2 प्लेयर्स हम ले सकते हैं? पहली बात तो यार दोनों मैचेस अजीब चले हैं। पहले मैच में इंडिया ने डोमिनेट किया, सेकंड मैच में इंग्लैंड ने डोमिनेट किया। अब ये थर्ड मैच है, डिसाइडर है, दोनों टीम अच्छी है, कुछ भी हो सकता है, तो इन्वेस्टमेंट उस लॉजिक के साथ ही करोगे, ठीक है। अब देखो 2 प्लेयर्स कौन से ले सकते हो, तो एक तो यहाँ पे क्या ट्रेंड रहा है पिछले कुछ समय में, पिछले कुछ मैचेस में, अर्ली ओवर्स में विकेट गिरती है और फिर मिडल ओवर्स में मिडल ऑर्डर में रन बनते हैं, ये देखने को मिला है। 19 का जो सेमीफाइनल आपको याद होगा 2019 का, जडेजा ने या फिर अगर देखोगे तो हार्दिक ने या फिर धोनी ने रन बनाए थे, महेंद्र सिंह धोनी ने। और अगर आप लोग पिछला मैच भी अगर यहाँ पे देखो तो 2020 में जो हुआ था ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच में, जब ऑस्ट्रेलिया ने 302 चेस किया था तब मिडल ऑर्डर ने रन बनाए थे। एलेक्स कैरे और ग्लेन मैक्सवेल ने 100 लगाया था नंबर 5-6 पे आके। पिछले 9 मैचेस में उसी एक मैच में चेस हुआ है। तो मिडल ऑर्डर इज इंपॉर्टेंट, तो वो थोड़ा नोट करके चलोगे। तो आपके पास Rishabh Pant Indian middle order में नंबर 4 पे आएंगे, जो पिछले मैच में आए थे, मैंने आपको बोला भी था कि ऋषभ पंत मोस्ट लाइकली नंबर 4 पे आएंगे और सूर्या आए थे नंबर 5 पे। तो इन दोनों में से कोई एक, अगर आप फिर भी शिखर धवन को ही लेना चाहते हैं एज ए ओपनर तो ले सकते हो, कोई आपको मना ही नहीं, बट मैं नहीं ले पाऊंगा अभी इस पॉइंट पे। तो इन तीनों में से धवन, सूर्या और पंत, इन तीनों में से कोई एक, ठीक है। और लास्ट प्लेयर में आपके पास ऑप्शन है जेसन रॉय। अगर आपने धवन नहीं लिया है तो आपके पास फिर जेसन रॉय आपको मिल जाएंगे 9 क्रेडिट्स में, लियाम लिविंगस्टन या तो फिर मोइन अली, इन तीनों में से कोई एक। मिडल ऑर्डर में आपको लियाम लिविंगस्टन और मोइन अली मिल जाएंगे जो आपको कुछ ओवर्स बॉलिंग भी देंगे, और जेसन रॉय मिल जाएंगे एज अ ओपनर। तो अगर इन्होंने स्टार्टिंग के ओवर्स निकाल दिए तो ये भी आपको लंबी पारी खेलते हुए दिख सकते हैं। अब एक प्लेयर छूट रहा है जॉस बटलर, उसका सिंपल रीजन है कि मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है, तो बटलर को ले लिया तो सिर्फ 8 क्रेडिट्स बचेंगे। 8 क्रेडिट्स के साथ फिर आपको नीचे आके या फिर क्रेग ओवरटन या फिर कारसे, इन दोनों में से कोई एक लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये याद रखना। और थोड़ा सा बटलर का यार देखो रन बन सकते हैं बटलर के इस मैच में, वो बात अलग है, बिकॉज फॉर्म में खराब नहीं कहूंगा। पब्लिक का क्या होता है, दो मैचेस खराब हो गए ना, पब्लिक बोलने लगती है यार आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है, आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है। वही दो मैच में रन बन जाए तो इन फॉर्म है, इन फॉर्म है, ऐसा नहीं होता। आई नो कि इस सीरीज में रन नहीं बने हैं, टी ट्वेंटी सीरीज में रन नहीं बने, बंदा आउट ऑफ फॉर्म नहीं है। हो सकता है कुछ मैचेस अच्छे ना जाए, शॉट सिलेक्शन गलत हो जाए, फिर कोई बहुत अच्छे बॉल पे आउट हो जाए बंदा, इसका मतलब ये नहीं होता कि वो आउट ऑफ फॉर्म है। उससे पहले बहुत तगड़े रन बना के आया और सिर्फ आईपीएल में नहीं, वर्ल्ड कप में भी रन बनाए थे, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में। तो बटलर का फॉर्म बहुत अच्छा है और रन बना सकता है, तो बटलर को इग्नोर नहीं कर रहा हूँ मैं, बट मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है। तो फिर अगर आपको बटलर लेना है तो फिर आपको बेन स्टोक्स को छोड़ना पड़ेगा, जो हो सकता है कुछ और बॉलिंग दे दे। तो ये थोड़ा 50-50 रहेगा, या तो बेन स्टोक्स ले लो या फिर बटलर ले लो, ये आपकी चॉइस है। बेन स्टोक्स नंबर 4 पे आएगा, बटलर नंबर 5 पे आएगा, रन कोई भी बना सकते हो, बात अलग है। बटलर के थोड़े से ज़्यादा चांसेस है as compare to Ben Stokes run बनाने के, बट बटलर को शमी भी परेशान करता है, बटलर को बुमराह भी परेशान करता है, तो बटलर के सामने थोड़ा सा धोखा ज़्यादा है, डेंजर ज़्यादा है as compare to Ben Stokes, तो मैं बेन स्टोक्स को प्रेफर किया है। बाकी कुछ भी हो सकता है, चॉइस आपकी रहेगी। अब ये हो गए अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बटलर को हटाना पड़ेगा, नहीं ले पाऊंगा। तो मैं कौन से प्लेयर्स ले रहा हूँ इस पॉइंट पे, तो मैंने ऋषभ पंत को प्रेफर किया है और यहाँ पे अगर देखोगे तो मोइन अली को प्रेफर करके कुछ इस तरीके से मेरी टीम बना रहा हूँ। तो मेरे से लियाम लिविंगस्टन छूटे हैं, बट मैं ले सकता हूँ लियाम लिविंगस्टन को in place of Moeen Ali, और मैंने ऋषभ पंत को लिया है ओवर सूर्य कुमार यादव। तो आप सूर्या को ले सकते हो पंत को ड्रॉप करके, और आप ले सकते हो धवन को भी ले सकते हो, आपकी चॉइस रहेगी। ये हो गई मेरी टीम। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो फिर आपके पास हार्दिक पांड्या ऑप्शन है, ले कर सकते हो। फिर आपके पास ऑप्शन में है जॉनी बेयरस्टो और जो रूट है, बेन स्टोक्स है। देयर इज मेनी ऑप्शंस, कोई भी पब्लिक कुछ भी करके आ सकती है इस मैच पे पर्टिकुलरली, बिकॉज कोई सेट ऑप्शन अवेलेबल है नहीं। बट मैं हार्दिक के साथ जा रहा हूँ बिकॉज बॉलिंग अच्छा कर रहा है बंदा, बैटिंग मिल रही है तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी में अच्छा कर सकते हो। तो मैंने हार्दिक को दे दी कैप्टनसी। वीसी के लिए मैं थोड़ा सा बेस्टो सोच रहा था, मैं सोच रहा था थोड़ा सा रूट, इन दोनों में से कोई एक। इस पॉइंट पे मैं बेस्टो के साथ जा रहा हूँ। फिर आप बोलो भाई यार ओपनर तो रन नहीं बनाते, अगर ये सेट हो गया ना तो लंबे रन बना सकता है, इस पिच पे इसके स्टैट्स भी अच्छे। तो मैंने बेस्टो को वाइस कैप्टनसी दे दी, हार्दिक को कैप्टनसी दे दी। बाकी देखते हैं यार, आप अपने कैप्टन वाइस कैप्टन डिसाइड कर सकते हो। बाकी फाइनल प्लेयर दो प्लेयर भी आप अपने ले सकते हो। Final Updates के लिए Telegram Channel से जुड़ना, Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.